धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
Dhakad khabar के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं akram raees khan. उत्तर प्रदेश में फिर से एक बार गुर्जर और राजपूत समुदाय के लोग आमने सामने आ गए हैं। इस बार ये तस्वीर उभरी है नोएडा के dadri इलाके से। यहां राजा mihira bhoj को अपना पूर्वज बताते हुए हंगामा शुरू कर दिया गया है। दोनों जातियों के लोग सड़क पर उतर हैं। पुलिस ने इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी है। उस इलाके के अंदर धारा 144 लगा दी है। लेकिन ये कोई पहली बार नहीं हो रहा है। इससे पहले पृथ्वीराज चौहान को लेकर भी ये दोनों समुदाय आमने सामने आ चुके हैं और वो तस्वीर भी उत्तर प्रदेश से ही उभर के सामने आई थी। ये तमाम जानकारी आपके सामने जो मैंने अभी तक रखी, इसके बाद आपके जहन में कई सारे सवाल पैदा होने चाहिए कि राजा mihira bhoj को लेकर dadri में आखिर क्या चल रहा है, राजपूत और गुर्जर समुदाय क्यों आमने सामने हैं और किस तरीके के वो दावे कर रहे हैं। इसके अलावा पुलिस प्रशासन इस पूरे मामले में क्या कर रहा है और पृथ्वीराज चौहान को लेकर किस तरह से पहले गुर्जर और राजपूत समुदाय के लोग आमने सामने आ गए थे और उस मामले में फिलहाल अभी क्या चल रहा है। तो तमाम चीजें बारी-बारी से आपके सामने रखने जा रहा हूं। 3 से 4 हिस्से खबर के तैयार किए हैं। चलते हैं खबर के पहले हिस्से की तरफ। देखिए, सबसे पहले वजह का जिक्र कर लेते हैं, यानी कि कारण पर ध्यान दे लेते हैं। 22 सितंबर का दिन है। dadri का एक डिग्री कॉलेज है जिसे आप कह सकते हैं सम्राट मिहिर भोज डिग्री कॉलेज। ये डिग्री कॉलेज और इसके अलावा इंटर कॉलेज है। यहाँ पे गुजरों की एक संस्था है, वो इन तमाम कॉलेजेस को चलाती है। यहाँ पे 15 फुट ऊंची रा-, सम्राट मिहिर भोज की एक प्रतिमा तैयार की गई है जो डिग्री कॉलेज के अंदर लगाई गई है। उसका अनावरण करने के लिए उत्तर प्रदेश के सीएम आदित्यनाथ योगी खुद यहाँ पर आने वाले हैं। उसी को लेकर सोशल मीडिया पे तमाम तरह की कयास आराइयाँ शुरू हुई। कोई राजा mihira bhoj को बताने लगा गुर्जर सम्राट और कोई बताने लगा उनको जो है राजपूत सम्राट। उसी के बाद विवाद खड़ा हुआ है। लेकिन मैं आपके सामने वो विवाद रखूं उससे पहले कुछ चीज़ें रखना चाहता हूं। एबीपी न्यूज़ की एक खबर आप देख सकते हैं जिसमें लिखा है, गुर्जर समाज को साधने की बड़ी तैयारी, सीएम योगी करेंगे सम्राट mihira bhoj की प्रतिमा का अनावरण। ये एबीपी न्यूज़ के जरिए से 4 दिन पहले की खबर है, ताकि आप समझ सकें कि भाई होने क्या जा रहा था और अब हो क्या रहा है। इसके अलावा न्यूज़ नेशन की खबर भी कुछ इसी तरीके की है, उसका भी यही कहना है कि गुजरों को साधने की भाजपा की कोशिश है और आदित्यनाथ योगी ने खुद इसकी कमान संभाल ली है। ये दो कटिंग्स लगा के हमने आपके सामने बताया कि पूरा प्रोग्राम है क्या और इसके बाद कैसे विवाद बढ़ा है, वो अब आप खबर के अगले हिस्से में देख लीजिए। देखिए, खबर सामने आने के बाद सबसे पहले विवाद शुरू हुआ सोशल मीडिया पर। सोशल मीडिया पर कुछ लोग सम्राट मिहिर भोज को बताने लगे कि गुर्जर सम्राट हैं और कुछ लोग कहने लगे नहीं ये राजपूत सम्राट हैं, और इसको लेकर सोशल मीडिया पर एक हंगामा खड़ा हो गया। परसों अगर आपने ध्यान से ट्विटर देखा हो तो बाकायदा ये दोनों मामलों के चलते ट्विटर पर राजा मिहिर भोज ट्रेंड कर रहे थे, यानी कि एक हंगामा वहां पे बरपा हुआ और उसके बाद ये हंगामा ज़मीन पर आ गया। कैसे आ गया, खबर के अगले हिस्से में देख लीजिए। देखिए, ज़मीन पे जब ये मामला आया तो होर्डिंग्स फाड़ दिए गए और पंचायत की गई और पंचायत के अंदर हंगामा किया गया और बोल बचन जारी किए गए। दोनों मामलों को लेकर दो अलग अलग थानों में, दादरी में और जारचा थाने में एफआईआर दर्ज की गई है। दादरी में जहां छह लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है, वहीं जारचा थाने में 200 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। दोनों लोग क्या बोल रहे हैं, किस तरीके की तस्वीर सामने आ रही है, बारी बारी से आपके सामने रखने जा रहा हूं। सबसे पहले जिक्र कर लेते हैं दादरी थाने में दर्ज हुई एफआईआर का। यहां विपिन नागर पर मुकदमा दर्ज किया गया है, यहां करतार सिंह पर मुकदमा दर्ज किया है, लोकेश, मोहित, अनिल और इसके अलावा श्याम सिंह समेत कुल मिलाकर छह लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। इन पर आरोप लगाया गया है कि दादरी के बीजेपी विधायक तेजपाल सिंह नागर, ये भी गुजरी हैं, इन्होंने मुख्यमंत्री के आगमन को लेकर रेलवे रोड पर और जीटी रोड पर कुछ होर्डिंग्स पोस्टर वगैरह लगवा दिए, जिनको इन लोगों ने फाड़ दिया। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, मैं आपके सामने वीडियो रखवा रहा हूं, उसमें आप देख सकते हैं रेलवे रोड पर लगे और तमाम जगह लगे ये होर्डिंग्स फाड़ दिए गए और उसके बाद किस तरीके के बोल बचन दिए गए हैं, क्यों दिए गए हैं वो पहले सुन लीजिए, फिर आगे बताऊंगा।
और ये आज विधायक जी ने जो फोटो लगाए, हम इसको फाड़ेंगे, चाहे इसमें हमें गुर्जर समाज के लिए मुकदमा लगे या कुछ भी लगे, सत्ता के लोग हमें कुछ भी करा लें और हम इन्हें होर्डिंगों को लगने नहीं देंगे, इसी तरह हटाए जाएंगे।
नमस्कार दोस्तों, मैं लोकेश गुर्जर और मैं आज आपको अवगत करा दूं कि हमारे समाज के प्रतिहार राजा mihira bhoj जी की मूर्ति का अनावरण दादरी में 22 तारीख को होने जा रहा है और सत्ता पक्ष के लोगों की गलत नीतियों को देखो कि हमारे समाज के वंशज गुर्जर सम्राट mihira bhoj जी के नाम के आगे ये गुर्जर शब्द हटा दिया गया है। कुछ लोगों की तुच्छ मानसिकता के कारण मैं आप सभी को यह अवगत करा दूं कि समाज ऐसा कतई भी बर्दाश्त नहीं करेगा और ये जो गुर्जर शब्द हटाया गया है हम इसका विरोध करते हैं और इस बैनर को मैं फाड़ने जा रहा हूं। अगर इस बैनर के फाड़ने से, इस बैनर के फाड़ने से अगर मुझ पर कोई मुकदमे का प्रावधान हो, जेल जाने का प्रावधान हो या देशद्रोह का प्रावधान हो तो सरकार या सत्ता के लोग लगा सकते हैं, लेकिन हम अपने समाज के वंशज गुर्जर समाज के गौरवशाली इतिहास को खत्म होने नहीं देंगे। जय हिंद, जय गुर्जर समाज, जय सम्राट मिहिर भोज महान।
सुन लिया आपने ध्यान से। कुल मिला के कहा यह जा रहा है कि जब सोशल मीडिया पे हंगामा मचा तो यहाँ जो बीजेपी के विधायक हैं उन्होंने बहुत ही सावधानी बरती और उन्होंने सम्राट मिहिर भोज को गुर्जर सम्राट लिखने से गुरेज किया। उन्होंने जो होर्डिंग लगवाए उस पर सिर्फ सम्राट मिहिर भोज लिखा, यानी कि उनको गुर्जर सम्राट नहीं लिखा। इसी को लेकर गुर्जर समुदाय के लोग गुस्से में थे और उन्होंने मुख्यमंत्री के पोस्टर लगे हुए होर्डिंग जो थे उनको फाड़ डाला और उस पूरे मामले को लेकर इन लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई है। तेजपाल सिंह नागर की भूमिका पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं, क्यों, क्यों आखिर वो मिहिर भोज को गुर्जर सम्राट बताने से कतरा रहे हैं। अब बात करते हैं जारचा थाने में दर्ज हुए मामले की। तो यहाँ 200 लोगों के खिलाफ एक मुकदमा दर्ज किया गया है जो करनी सेना के लोग बताए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि ये लोग एक पंचायत करते हैं और उस पंचायत में जो है भड़काऊ बातें की जाती है। पहले पंचायत के नाम पर हंगामा जो हो रहा है उसकी तस्वीरें देख लीजिए, फिर कुछ बोल बचन आपके सामने रखता हूं, फिर मुकदमे का जिक्र करेंगे।
मेरे भाई ये पंचायत में प्रशासन आ चुका है। अब देखो वीडियो शेयर करते रहो सब। यानी कि सब सब चीज दिखाते रहिए, सब चीज दिखाते रहिए। तू ऐसा कर, यहाँ खड़ा हो, यहाँ खड़ा हो, तरीका से बननी चाहिए, ठीक है। देख लियो इंगे।
देख लिया आपने किस तरीके से पंचायत के नाम पे हो हंगामा हो रहा है, पुलिस वहां पे मौजूद है, किसी को भी मौके से गिरफ्तार नहीं किया गया, लेकिन 200 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। जानते हैं किस बारे में? कोई जाम लगाने का मुकदमा नहीं है। मुकदमा दर्ज किया है कि इन लोगों ने इकट्ठे होकर पंचायत करके कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन किया है। क्या इसलिए? क्योंकि राजपूत करनी सेना से जुड़े हुए हैं और सत्ता में आदित्यनाथ योगी बैठे हैं जो खुद एक राजपूत जाति से ताल्लुक रखते हैं, इसलिए इनके खिलाफ हल्का मुकदमा किया गया। और गुर्जर समुदाय से जो लोग ताल्लुक रख रहे हैं, जाति से लोग ताल्लुक रख रहे हैं, उनके खिलाफ संगीन धाराओं में मुकदमे दर्ज किए गए हैं, उनकी गिरफ्तारी की कोशिश भी की जा रही है। लेकिन किस तरीके के बोल बचन करनी सेना के नेताओं या राजपूत समाज से जुड़े हुए लोगों के जरिए दिए जा रहे हैं वो सुन लीजिए। कहा जा रहा है कि पहले पृथ्वीराज चौहान को अपना बाप बता रहे थे और अब सम्राट मिहिर भोज को अपना बाप बता रहे हैं। सुन लीजिए।
जिन्हें मिला नहीं कुछ विरासत में, जिन्हें मिला नहीं कुछ विरासत में, इतिहास हमारा चुराने लगे। कभी मीर भोज कभी पृथ्वीराज को अपना बाप बताने लगे। कान खोल कर सुन लो, बात हमारी जायज है, तो होगा वो तदबीर पृथ्वी का, पर बेटा नहीं जायज है।
सुन लिया आपने। तो इस तरीके के भड़काऊ भाषण दिए गए, दो जातियों के बीच वैमनस्य फैलाने की कोशिश की गई। इसमें गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज होना चाहिए था, लेकिन नहीं किया गया। पुलिस है भैया उत्तर प्रदेश की, क्या कर सकती है? महाराज बाईस तारीख को आ रहे हैं, पता चला पुलिस वालों ने उठा के ढंग का मुकदमा दर्ज कर दिया और राजपूत समुदाय के लोगों को उठा के जेल में डाल दिया। ज़्यादा भड़काऊ बोलने पर तो पता चला पुलिस वाले ही नपके। इस कहानी को छोड़िए, लेकिन इसमें सबसे दिलचस्प एक पहलू है वो जान लीजिए। बिसाड़ा गाँव तो आपको याद होगा, दो में यहीं पे फ्रिज में गाय का गोश्त रखा हुआ है, लोग ढूंढते हुए वहां पहुंच गए और उसके बाद वहां पे अखलाक को पीट पीट कर मौत के घाट उतार दिया गया। इस गांव में करनी सेना के लोग सबसे पहले पंचायत करना चाहते थे, लेकिन वहां गांव के जो लोग हैं उन्होंने इस बात की इजाज़त नहीं दी। अब आप इससे समझ सकते हैं बिसैड़ा गांव में पंचायत क्यों की जा रही है, बिसैड़ा गांव से क्या लेना देना है। तो बिसैड़ा गांव में पंचायत करके हो सकता है इस मामले को जो अभी लग रहा है कि गुर्जर वर्सेस राजपूत बन रहा है उसको हिंदू मुस्लिम का रंग दिया जा सके, क्योंकि दादरी गांव, हालांकि यहाँ पे मुसलमानों की संख्या उतनी नहीं है, चंद मुसलमान ही हैं, लेकिन फिर भी बिसैड़ा गाँव को जो चुना गया उसी की वजह से ये सवाल खड़ा होता है। अब देख लेते हैं कि पृथ्वीराज चौहान को लेकर किस तरीके का विवाद सामने आया था। देखिए, खबर आपके सामने मैं पहले भी रख चुका हूं, आप फिर से कहूंगा कि आई बटन पे क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक पे क्लिक करके उस खबर को विस्तार से देख सकते हैं। बागपत जिला है, यहां का एक गुज्जर बाहुल्य गांव है जिसको आप पावला गांव कह सकते हैं। यहां जो हाईवे गुजर रहा है, रोड गुजर रहा है गांव के बाहर, वहां पे एक होर्डिंग लगा दिया गया, एक पोस्टर लगा दिया गया और उस पर लिख दिया गया गुज्जर सम्राट पृथ्वीराज, ये नाम लिख दिया गया। और उसके बाद एक हंगामा खड़ा हो गया। राजपूत समुदाय से जुड़े हुए लोग डीएम के दफ्तर में पहुंच गए, वहां लिखित में शिकायत की और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस और पंचायतों का दौर शुरू हो गया। बाद में पुलिस हरकत में आई और उस होर्डिंग को वहां से हटा दिया गया। लेकिन बताया गया कि बागपत में ये कोई पहली बार नहीं हुआ था, इससे पहले भी बागपत में इसी तरीके से पृथ्वीराज चौहान को गुर्जर सम्राट बताते हुए एक हंगामा खड़ा किया जा चुका है। यानी कि उत्तर प्रदेश का जैसे जैसे चुनाव करीब आ रहा है वैसे वैसे कुछ बड़े राजपूत राजाओं को या ये कहें कि कुछ राजाओं को लेकर गुर्जर और राजपूत आमने सामने आते जा रहे हैं। क्या ये संयोग है या प्रयोग है, ये आप लोग सोचेगा, लेकिन कुछ चीज़ें ज़रूर ध्यान देनी चाहिए। जैसे 2014 के बाद से भारतीय जनता पार्टी ने अपने आ, बताते हुए कुछ महापुरुषों पे कब्जा कर लिया, जैसे सरदार पटेल। सरदार पटेल गृह मंत्री थे, आरएसएस पे बैन लगा रहे थे, बीजेपी के कभी नेता नहीं रहे, कांग्रेस के हमेशा वो नेता रहे हैं और वहीं आखिरी सांस उन्होंने अपनी ज़िंदगी की ली है। लेकिन फिर भी नरेंद्र मोदी ने उन पर कब्जा कर लिया, उनके नाम की एक प्रतिमा खड़ी कर दी। इसके अलावा धीरे धीरे कोशिश की गई डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पर कब्जा करने की, लेकिन उस पर उन पर वो कर नहीं पाए। इसके अलावा कहीं और उन्होंने तमाम कोशिशें की हैं। आप जानते हैं लंबी फहरिस्त है, इसकी प्रतिमा लगा रहे हैं, उसकी प्रतिमा लगा रहे हैं, ये कर रहे हैं, उसके नाम से बना रहे हैं। जैसे अभी आप देखिए अलीगढ़ के अंदर राजा महेंद्र प्रताप सिंह के नाम से यूनिवर्सिटी बनाकर ये दिखाने बताने की कोशिश की गई कि राजा महेंद्र प्रताप सिंह जो है वो इन्हीं के पूर्वज हैं, ये उनको बड़ा मानते हैं। हालांकि असल वजह उसकी ये है कि उत्तर प्रदेश के पश्चिम उत्तर प्रदेश में खासतौर पर जो किसान आंदोलन चल रहा है उसका नेतृत्व जो है जाट कर रहे हैं और जाटों को मनाने की कोशिश की गई थी। लेकिन क्या जाट उसे मानेंगे नहीं मानेंगे, आने वाले चुनाव के नतीजे बताएंगे। लेकिन कुल मिला के ये कि जैसे अलीगढ़ में जाटों को साधने के लिए राजा महेंद्र प्रताप सिंह के नाम पर एक यूनिवर्सिटी बनाई गई, वैसे लगता है यहाँ गुजरों को साधने के लिए, क्योंकि एबीपी न्यूज़ और न्यूज़ नेशन की खबरें तो कुछ यही कह रही हैं, बाद में चीज़ें बदलने लगी हैं। बीजेपी का विधायक जो पहले अपने आप को गुजर के तौर पर एक नेता के तौर पर पेश करते हुए और सम्राट मिहिर भोज को एक गुजर पूर्वज बताते हुए उनकी प्रतिमा लगवा रहा था। बाद में वो भी उनके होर्डिंग और पोस्टर से गुजर सम्राट गायब कर देता है। वो भी इसी के ज़रिए गुजरों को साधने या सदवाने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि ये दादरी का इलाका जो है गुजरों का एक पुराना गढ़ माना जाता रहा है। आप गूगल करेंगे बहुत सारी चीज़ें आपके सामने निकल के आएगी। हालांकि इसके अलावा गुजर और भी बहुत सारी जगह पाए जाते हैं, लेकिन कुल मिलाकर खबर ये है कि अपने जो पूर्वज हैं, जो देश के पूर्वज हो सकते हैं, आज किसी जाति धर्म से उनका कोई लेना देना नहीं है। हालांकि कोई कभी आपने देखा है मौलाना आज़ाद को लेकर लड़ रहा हो, वो कह रहा हो ये मेरे पूर्वज हैं, मेरे पूर्वज हैं, मुसलमान हैं, उनको कौन पूर्वज अपना मानेगा। लेकिन यहाँ एक नई जो है चीज़, एक नया विवाद शुरू हो गया। इस मामले को लेकर हम किसी इतिहासकार से भी बात करने की कोशिश करेंगे कि असल में इनको क्या माना जा सकता है। हाल फिलहाल में आपने देखा होगा सोहेल देव जो है उनके नाम का भी बहराइच में एक प्रतिमा लगाने की बात की गई है। उसके ज़रिए जो राजभर समुदाय के लोग हैं उनको अपने हक साथ मिलाने की बात कही जा रही है। आप बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।